नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा ऑल इंडिया कोटा VETERINARY के 15% के रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो चुके हैं। स्टूडेंट, जिन स्टूडेंटों ने रजिस्ट्रेशन नहीं कराया है वो स्टूडेंट 2 जनवरी से लेकर 10 जनवरी के बीच में रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। आप दोस्तों रजिस्ट्रेशन कराने का जो चार्ज है वो जनरल कैटेगरी के लिए वन थाउजेंड रुपीज़ है। इसके अलावा ओबीसी और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के लिए नाइन हंड्रेड रुपीज़ है। और दोस्तों अगर आप एससी एसटी कैटेगरी में या फिजिकल हैंडीकैप्ड में आते हो तो जो आपका ये चार्ज है ये सिर्फ फाइव हंड्रेड रुपये। तो दोस्तों चार्ज ज़्यादा कॉस्टली नहीं है। इसके अलावा मैं बता देता हूँ सभी स्टूडेंटों को रजिस्ट्रेशन कराना अनिवार्य है, क्योंकि आपको खुद को एहसास हो गया होगा कि हमें कॉलेज मिलेगा या नहीं मिलेगा। तो अगर आपको लगता है कि हमें कॉलेज मिलने के चांसेज हैं तो आप रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। इसके अलावा स्टूडेंट्स मैं आपको बता देता हूँ लास्ट ईयर इसमें 525 के समथिंग सीटें थीं, इस बार काफ़ी सीटें बढ़ा दी गई हैं और इसमें और सीटें बढ़ने के चांस हैं। हो सकता है सेकंड राउंड या मॉपअप राउंड तक रजिस्ट्रेशन कराएं तब और सीटें बढ़ जाएं। स्टूडेंट मैं आपको बता देता हूं जो स्टूडेंट फर्स्ट राउंड और सेकंड राउंड में रजिस्ट्रेशन नहीं कराएंगे वो स्टूडेंट्स मॉपअप राउंड में रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं, लेकिन मॉपअप राउंड रजिस्ट्रेशन कराने को उनको चार्ज काफ़ी महंगा देना पड़ेगा। अगर आप E W S O B C general category के स्टूडेंट हो तो आपको बीस हज़ार रुपये का चार्ज देना पड़ा पड़ेगा फ्रेश रजिस्ट्रेशन के लिए। इसके अलावा अगर आप S C S T physical handicapped हो तो स्टूडेंट आपको दस हज़ार रुपये चार्ज देना पड़ेगा मॉपअप राउंड के। इससे अच्छा आप अभी रजिस्ट्रेशन करा दें। और स्टूडेंट्स मैं आपको बताता हूँ जो महत्वपूर्ण बातें हैं, आप जैसा कि स्क्रीन पर देख पा रहे हो ये सीट मैट्रिक्स है, आप इन सब चीज़ों का ध्यान दें जिससे आपको कहीं ना कहीं काफ़ी सहूलियत मिले। देखो आप देखो दोस्तों आंध्र प्रदेश में तीन कॉलेज दे रखे हैं, इसके अलावा असम में एक कॉलेज है और बिहार में भी लगभग एक कॉलेज है, छत्तीसगढ़ में भी एक कॉलेज दे रखा है, गुजरात में स्टूडेंट्स पांच कॉलेज दे रखे हैं, चार कॉलेज दे रखे हैं। इसके अलावा हरियाणा में भी स्टूडेंट्स दो कॉलेज दे रखे हैं, हिमाचल प्रदेश में एक दे रखा है, जम्मू कश्मीर में दो दे रखे हैं, कर्नाटका में लगभग चार कॉलेज दे रखे हैं, केरला में दो कॉलेज हैं, मध्य प्रदेश में दोस्तों तीन कॉलेज दे रखे हैं, महाराष्ट्र में आप देख सकते हो चार कॉलेज हैं, पांच कॉलेज हैं सॉरी। इसके अलावा मिजोरम में एक कॉलेज है, उड़ीसा में एक कॉलेज है, पांडुचेरी में एक कॉलेज है, पंजाब में दो कॉलेज हैं, राजस्थान में दोस्तों पांच कॉलेज हैं। तो स्टूडेंट मैं राजस्थान का रहने वाला हूं, तो इसके माध्यम से मैं आपको बताऊंगा जहां तक मेरी नॉलेज है आपके साथ में बातें शेयर करना चाहता हूं कि जैसा कि देख पा रहे हो दोस्तों राजस्थान का ये सबसे बड़ा कॉलेज है, college of veterinary and animal science Bikaner, ये सेंटर है राजस्थान VETERINARY का। इसके अलावा महात्मा जो एक कॉलेज दे रखा है दोस्तों ये प्राइवेट कॉलेज है, इसकी पाँच लाख रुपए फीस थी। अभी राजस्थान की ऑफलाइन काउंसलिंग हुई थी या ऑनलाइन काउंसलिंग हुई थी, अलग से एग्जाम हुआ था राजस्थान प्री VETERINARY TEST का, तो इसमें दोस्तों पाँच लाख रुपए फीस रखी गई थी। तो अब इसका मतलब ये है, और इसके अलावा देखो देखो ये मैं आपको स्क्रीन पर दिखा रहा हूँ, ये जो कॉलेज दे रखा है पोस्ट ग्रेजुएट दोस्तों ये कॉलेज है, ये गवर्नमेंट कॉलेज है। इसके अलावा ये कॉलेज ये भी गवर्नमेंट है, ये अरावली VETERINARY कॉलेज है, ये भी प्राइवेट कॉलेज है, इसकी फ़ीस भी पाँच लाख रुपये। अब दोस्तों मैं राजस्थान का रहने वाला हूँ, इसलिए मैं राजस्थान के इन कॉलेजों के बारे में जानता हूँ, लेकिन और भी कॉलेज हैं सबकी मुझे नॉलेज नहीं है। लेकिन इससे मैं एक आइडिया दे सकता हूँ कि दोस्तों इनमें से अगर राजस्थान के कॉलेजों की लिस्ट दे रखी है, इसमें कुछ प्राइवेट कॉलेज हो सकते हैं, तो इसके अलावा और भी कॉलेज हैं वो भी प्राइवेट हो सकते हैं। तो आप जो कॉलेज की चॉइस फिलिंग करें तो इन सब चीज़ों का नोटिस करें। अब ये नहीं देखो आप, अब मैं आपको बता देता हूँ, अगर आप सबसे पहले ये सोचते हो कि ये दे रखा है, अभी कॉलेज देखने में तो अच्छा लग रहा है स्टूडेंट्स, मैं एक एग्जाम्पल दे के बताता हूँ आपको, देखने में तो शानदार लग रहा है कि कॉलेज जयपुर में, जयपुर में अच्छा राजस्थान की कैपिटल है। अब इस कॉलेज की पाँच लाख रुपए फीस है, और अगर आपने पहली चॉइस में अगर ये कॉलेज भर दिया कि जयपुर लेते हैं, अच्छा कॉलेज है, जयपुर पिंक सिटी है, आपको यही कॉलेज मिल गया, आपके नंबर भी अच्छे, और सेकंड नंबर पे आपने वो भरा जिसकी फ़ीस चौदह पंद्रह हज़ार बीस हज़ार तीस हज़ार रुपये फ़ीस है, लेकिन आपको तो आपकी तो वाट लग गई ना, आपने पहले नंबर पे चॉइस फिलिंग ये की और वही आपको मिल गया। तो दोस्तों फिर चॉइस फिलिंग आपकी चेंज नहीं होगी, इसलिए चॉइस फिलिंग का बहुत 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 इंपॉर्टेंट रोल है काउंसलिंग में। तो आप चॉइस फिलिंग बहुत ही सावधानी पूर्वक करें। अब जैसे ये दे रखा है, अगर जैसे मैं ये कॉलेज बताता हूँ, ये सीकर वाला कॉलेज दे रखा है, अगर आपने ये थर्ड नंबर पर अगर आप ये कॉलेज भर देते हो, चॉइस फिलिंग में थर्ड नंबर पर भर दिया आपने, फर्स्ट नंबर पर और सेकंड नंबर वाले टॉप भर दिए जो VETERNARY के टॉप हैं, वो आपको मिले नहीं क्योंकि आपके इतने अच्छे नंबर थे, लेकिन जो थर्ड नंबर पे ये कॉलेज आपको अलॉट हो गया, इसकी फ़ीस पाँच लाख है, तो मुझे लगता नहीं कि आपको पाँच लाख वाली सीट आप लो, तो फिर आप काउंसलिंग में पार्टिसिपेट ही नहीं करोगे, पाँच लाख की पर ईयर बहुत ज़्यादा चार्ज हो जाता है। इसके अलावा आप वहाँ दोस्तों अपने पैसे जमा नहीं कराओगे और सेकंड राउंड से आप ऑटोमेटिक बाहर हो जाओगे। तो मेरा कहने का मतलब है चॉइस फिलिंग बहुत बारीकी से करें। राजस्थान की होने की वजह से मैंने राजस्थान के बारे में, इन कॉलेजों के बारे में बता दिया, बाकी हर स्टेट के कॉलेज दे रखे हैं, मैं आपको लास्ट में बता देता हूँ टोटल कितनी सीटें, जिससे कि आपको एक आइडिया लग जाए। तो दोस्तों आप देख सकते हो छः सौ तीन सीटों पर एडमिशन होना बाकी होगा इस बार। इसमें से चार सौ इकतालीस जनरल की हैं, तेईस जनरल फिजिकल हैंडीकैप्ड की हैं, चार ओबीसी की हैं, ओबीसी फिजिकल हैंडीकैप्ड की एक भी सीट नहीं है स्टूडेंट्स। इसके अलावा आप देख सकते हो एससी की 86 सीटें, फिजिकल हैंडीकैप्ड एससी की चार सीटें, एसटी की 43 सीटें, एसटी फिजिकल हैंडीकैप्ड की दो सीटें, ईडब्ल्यूएस की चार सीटें, फिजिकल हैंडीकैप्ड की एक सीट नहीं है। तो इसके अलावा 603 सीटों पर एडमिशन होगा, जो कि बहुत ज़्यादा नहीं है। अगर आपके नंबर लगभग 500, अगर आप ईडब्ल्यूएस, ओबीसी और जनरल में हो, अगर दोस्तों आपके 570 से कम न कम नंबर हैं तो आप इसमें समय बर्बाद ना करो, नेक्स्ट ईयर की प्रिपरेशन के लिए लग जाएं। इसके अलावा स्टूडेंट आपको मैं बता देता हूँ कि फिर मैं आपसे कह रहा हूँ चॉइस फिलिंग का बहुत बहुत योगदान है। गूगल आप सबके पास एंड्रॉयड मोबाइल है, गूगल है, आप सब पे जाके चेक कर सकते हैं फीस स्ट्रक्चर क्या है। जो VCI की ऑफिशियल साइट है वहाँ कॉलेजों की रैंकिंग दे रखी है कि कौन सी रैंकिंग है अच्छी है, तो आप उसकी सहायता लें। और बहुत ही अभी आपके पास पर्याप्त समय, बारीकी से इन चीज़ों पर काम करें। छोटी छोटी लापरवाही दोस्तों कई बार इतनी खतरनाक साबित हो जा सकती है कि उसका आपको हर जाना बहुत महंगा पड़ सकता है, तो आप इन चीज़ों को करें। इसके अलावा स्क्रीन पर दोस्तों मैं अपना ये नंबर दे देता हूँ, अगर आपको कोई भी समस्या है तो आप इस नंबर पर मेरे से कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, मैं आपकी हेल्प कर दूंगा। ये मेरा नंबर है seven three five seven two two one two two four. आप इस नंबर पर दोस्तों मेरे से कांटेक्ट कर सकते हैं। इसके अलावा कुछ स्टूडेंटों में एमबीबीएस डॉक्टर बनने का जुनून होता है, तो उसके लिए मैं बता देता हूँ स्टूडेंट्स, अगर आपके इस बार इतने अच्छे मार्क्स नहीं और आपको लग रहा है मैं दोबारा तैयारी करके समय बर्बाद नहीं करना चाहता, मुझे एमबीबीएस ही करनी है, तो मैं खुद कजाकिस्तान से एमबीबीएस कर रहा हूँ। अगर आप आउट ऑफ इंडिया से या फिर मेरे कॉलेज से एमबीबीएस करना चाहते हैं, उसके रिगार्डिंग अगर आपको कोई हेल्प चाहिए या मैं जिसके थ्रू गया था वो डॉक्टर शिवशंकर जी हैं, बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। बारह से तेरह सौ स्टूडेंट लगभग उनके वहाँ पढ़ रहे हैं और चार सौ साढ़े चार सौ स्टूडेंटों की अभी पोस्टिंग हो चुकी है। अगर आप उनसे जुड़ना चाहते हैं तो इस नंबर पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। आपको बहुत बढ़िया सिस्टम मिलेगा, आपकी साल भी ख़राब नहीं होगी, आपका पैसा भी ज़्यादा नहीं लगेगा। बाईस तेईस लाख रुपए में आप एमबीबीएस कंप्लीट करके इंडिया वापस आ जाओगे। तो दोस्तों दोनों ऑप्शन आपके पास हैं। अगर आपको लगता है मैं दोबारा तैयारी करना चाहूँ दोबारा कर सकते हो, आप मेरे साथ मेरे कॉलेज में जाना चाहते हो उसमें चल सकते हो। अब ये दोनों ऑप्शन आपके हाथ में। अच्छी मेहनत करनी है, हार्ड वर्क करना है, ज़िंदगी में सक्सेस होना है तो दोस्तों मेहनत करने की आवश्यकता होगी। आजकल कंपटीशन इतना हाई हो गया है। मैं राजस्थान का रहने वाला हूँ, राजस्थान की कट ऑफ पता है छः सौ दस नंबर पर राजस्थान में कुछ भी एमबीबीएस कॉलेज की गवर्नमेंट सीट नहीं मिली है। अब आप इससे अनुमान लगा सकते हो अगले साल कट ऑफ six twenty five plus ही जाएगी, इससे कम नहीं जाएगी। और पेपर इतना ईजी आना है, तो इन सभी चीज़ों का आप एनालिसिस करना और लास्ट में मंथन करना और दोस्तों अपनी रणनीति तैयार करना। अब समय आपके पास ज़्यादा नहीं है, बहुत कम समय बचा हुआ, तो डिसीजन लेने में ही ज़्यादा समय बर्बाद मत करना। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।